सबका शुब हो, सबका मंगल हो, इसी शुब मंगल आशीश के साथ सबको सादत रमस्त है। पूरा विश्व इस वक्त करोना महमारी से जूज रहा है। मैं याद करती हूँ, मार्च के वो दिन, बारा मार्च, तेरा मार्च, जब हमने अपनी प्री प्राइमरी क्लासिस के रिजर्ट्स देने शुरू की है। 17th मार्च, हमें अपनी स्कूल का रिजर्ट डिकलार करना था, प्राइज इस्ट्रिविशन फंक्शन करना था, लेकिन हमें ऑनलाइन रिजर्ट देना था। और तब से हम सब लॉक्डाउन की कंडिशन में चाद रही है। मैं एस प्रिंसिपल साक्षी हूँ अपनी हर टीचर की उस महनत का जो दिन रात, रात को ग्यारा बज़े भी वो वीडियो बनाते हैं ताकि दिन का वाइस, नौइस उनकी लेक्चर में रिकॉर्ड हुआ हूँ। हमारे टीचर की महनत के साथ साथ बच्चे भी बहुत अच्छा करते हैं। मैं खुश होती हूँ जब पैरेंट्स अपने बच्चे की वीडियो बना कर बेजते हैं। और हम बहुत प्राउडली उन वीडियो को अपनी टाइम लाइन पर शियर करते हैं। मेरी अपील है सबसे आगे आएं हमारे टीचर की पूरे विश्व भर के टीचर को इस वक्त आपकी होसला अफजाई की ज़रूरत है। पुमजोर होने देना दे सकते हैं। नहीं दे सकते हैं। जो चंद लोग आपको गुम रहा कर रहे हैं, उनको विश्वास दिलाइए। आप उनसे बात कीजिए। उनको बताइए कि टीचर बच्चे का सही माग दर्शक है। कोई टीचर सेलरी के लिए काम नहीं करता है। हमारा स्कूल तीन गाउं की जमीन पर बना है। सुताना गाउं, उंकला गाउं और आसन गाउं। सुताना गाउं के सरपंच साथ उनका बेटा पड़ता है हमारे स्कूल में। वो पिछले दिनों उन्होंने मुझे अप्रोच किया कि मैडम बहुत सारा पैरेंट ऐसा होगा जो फीस नहीं दे पाईगा। मैं क्या तीन साल की एडवांस फीस चमा करा दूँ। तीन साल की एडवांस फीस लेने के लिए हम ऑठराइस नहीं हैं। पर मेरे मना करने के बाब जूद भी उन्होंने पूरे वर्ष की फीस को चमा कर दाया। इसलिए कि कुछ ऐसे जो की नॉर्मल दिन चरया, जो जुरूरी खर्चे हैं, टीचर्स की सैलरी देनी है, स्टाफ की सैलरी देनी है, वो कहीं सफर में करें। इस वख स्कूल ये एक्सपेक्ट करता है, डीएवीज में नहीं, बहुत सारे स्कूलों में वो बच्चे पढ़ते हैं, जिनके पैरें स्कूल हैं, हमारे पास थर्मल प्रोजेक्ट सभी गोर्मेंट इंप्लोईज के बच्चे डीएवी थर्मल में बढ़ते हैं, गोर्मेंट टीचर्स के बच्चे पढ़ते हैं, बहुत सारे सैलरी द ग्लास जो पैरेंट्स हैं, उनके बच्चे डीएवीज में बढ़ते हैं, म ये वीडियो फीस कलेक्शन के लिए जारी किया गया है। DAV थर्मल उन स्कूलों में से हैं, जो 134 एके 200 बच्चे स्कूल में बढाता है। और उसके इलावा हमारे DAV थर्मल के टीचर्स ने एक स्टूडेंट एक क्लब बना रखा है। उस कलब में वो बच्चे जो मेरिटोरियस हैं, नीडी हैं, हम अपनी सैलरी में से उन बच्चों की फीस पे करते हैं। उसके इलावा भी मैं साक्षी हूँ, उन इंसिडन्स का जब कोई पैरेंट आता है कि मेरी ये मश्बूरी हो गई और मैं फीस पे नहीं कर सकता। तो हमारे टीचर अपने पर्स में से पैसे निकाल कर उनको देते हैं कि आज आप अपने बच्चे की फीस पे कीजिए, जब आपके पास पैसे हूँ, आप दे जाएगे। और वो पैरेंट्स जब उनकी यथा शक्ती होती है, वो रिटर्न भी कर जाते हैं। दीएवी धर्मल के टीचर, मैं फक्र से कहती हूँ, 20 टीचर की मुझे फोन कॉज आई होगी कि मैम, if there is any financial crunch, आप हम तब तक सेलरी नहीं लेंगे, जब तक की सब कुछ स्मूथ लाइन नहीं होता। लेकिन टीचर के इलाबा हमारे स्कूल में सफाई करमचारी भी हैं, माली भी हैं, बहुत सारे ऐसे करमचारी हैं, मुझे याद आते हैं, वो दिन जब एप्रिल आता था, तो सब लोग एक लेटर लिखा करते थे, कि हमें गेहूं खरीदना है साल भर का, हमें स्कूल से उनके घरों की रोटी सेलरी से चलती हैं, अंत में मैं सभी पैरेंट से यही अपीन करूगी, जल्दी ही देश के हालात सुद रहेंगे, तक तक और उसके आगे हमेशा हम सभी टीचर्स निरंतर कारे रत रहेंगे आपके बच्चे के उजवल भविशे के लिए, आप भी आगे आएं, होसला बढ़ाएं, हमारे सहयोगी बने और उन चंद लोगों की बातों पर ध्यान दाते हैं, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, धन्यवाद